मैं हूँ प्रदीब गोष्वाम, दोस्तों, यूट्यूब पर मैंने काली हल्दी के अनेको वीडियो देखे हैं, जिसमें मैंने देखा, यूट्यूब पर लोग काली हल्दी को चमतकारी को बता कर अनेको प्रकार के करिश में दिखा रहे हैं कोई बंद ताले को काली हल्दी के पास रख कर खोल दे रहा है तो कोई काली हल्दी से कागज पर आग उत्पन कर रहा है और भियने को चमतकार दिखा कर लोगों को भ्रमित किया जा रहा है दोस्तों मैं आपको इस पश्ट बता दू कि ऐसा कोई भी चमतकार काली हल्दी के पौधे से नहीं होता यह सब केमिकल का कमाल और ट्रिक्ट है इसके चकर में कदापी न पढ़े दर असल काली हल्दी का पौधा जिसे कहा जाता है यह कचूर नामक आयरवेदिक औसधी का पौधा है इस पौधे की पतियों में काली धारियां होती है तथा इसके कंद का रंग बैगनी कलर का होता है सायद इसलिए इसे काली हल्दी भी कहा जाता है परंतु आस्तों में काली हल्दी बहुत ही दूरलब पोधा है तथा इसके पूरे पते बैगनी रंग के होते हैं और इसका कंद भी पूरी तरह से काला होता है परंतु इस काली हल्दी के अभाव में कचूर नामक काली हल्दी का उपयोगी किया जाता है कुछ लोग इसे चमतकारिक तांत्रिक वस्तु मानते हैं, कुछ तांत्रिक गरंतों में भी इसका वरणन मिलता है, परंतु तांत्र में यह काली हल्दी कितना उपयोगी है यह सोध का भिसे है, आगे के वीडियो में मैं काली हल्दी का तांत्रिक परयोगी वताऊंगा, जिसक लिंक आपको नीचे के डिस्क्रिप्शन बाक्स में मिल जाएगा यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर किजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए